हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का iti exam के यूट्यूब चैनल पर। फाइनली दोस्तों iti exam का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जो आपके एग्ज़ाम तेरह तारीख से होने वाले हैं, ठीक है, इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल के जो एग्ज़ाम आपके तेरह तारीख से होने वाले हैं, उन छात्रों के एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं, ठीक है। आप स्वयं अपने मोबाइल से अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और डायरेक्टली इसका लिंक मैं जो आपको दे रहा हूँ, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, है ना, वेबसाइट का, डायरेक्ट क्लिक करके आप वहाँ पर जा जाके क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दे, नहीं तो आप हमारी वेबसाइट पर I T I exam Y T dot net पर जाइए और वहीं पर आपको हमारा लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, एक एडमिट कार्ड मैं आपको दिखाने वाला हूँ जो डाउनलोड हुआ है और एक एडमिट कार्ड दिखाने वाला हूँ जो नहीं हो रहा। देखिए, जिस प्रकार से मेरे पास कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको जैसे मैंने लिंक दिया है वो डायरेक्ट आपको इस पेज पर ले आएगा, ठीक है।
तो डियर एडमिट पहले
इसमें आपको जो लिखना है ना, वो शुरुआत में आपको क्या काम करना है, आपको आपके जो रोल नंबर होगा उसमें डबल जीरो होंगे स्टार्टिंग में, ठीक है, उसको आपको हटा देना है और स्टार्टिंग में उसकी जगह आपको आर लिख देना है, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। उसके बाद आप लिखने के बाद अपने फादर का नाम लिखना है आपको कैपिटल में, और उसके बाद अपने डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद जो आपको ये अंक दिख रहे हैं ना, यहाँ पर जो अंक ये आपको दिख रहे हैं, इस वाले बॉक्स में आपको भर देना है, ठीक है, उठा करके आपको सबमिट कर देना है। देखिए, हो सकता है पहली बार में आपका सबमिट ना हो, दूसरी बार ऐसे ही करके देखिए, फिर तीन तीसरी बार में अधिकतर जो है ये रिफ्रेश होकर के अपने आप लॉगिन हो जाता है, ठीक है। कभी आप एक बार में आपका ओपन ना हो प्रोफाइल, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, देखिए मैं इसको ओपन करता हूँ, पूरा डिटेल भरने के बाद दो, दो दूसरी बार मैं इसको कर कर देखता हूँ, ठीक है। अब जब से आप लोग सबमिट करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से आपका जो है प्रोफाइल ओपन हो जाएगा, है ना। जैसे प्रोफाइल ओपन हुआ है, जैसे आप नीचे की साइड आएंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर, ठीक है। आपको दो तरह के यहाँ पर एडमिट कार्ड दिए जाएंगे, एक तो सीबीटी हॉल टिकट, आपको एक हॉल टिकट दिया जाएगा। ये सीबीटी हॉल टिकट क्या है अभी आपके, वो है आपको जो आपका जो सीबीटी परीक्षाएं होने वाली है उसके हॉल टिकट है जो अभी जारी नहीं हुए हैं, ठीक है। इसको कट करना है अभी आपको, हमें फोकस करना है इंजीनियरिंग ड्राइंग की परीक्षा पर। तो आप लोग देख सकते हैं जो सा भी आपका ईयर होगा, यानी आप फर्स्ट ईयर तो आपको फर्स्ट ईयर दिखाएगा, आपका सेकंड ईयर तो दोनों ईयर दिखाएगा। तो सेकंड ईयर का इसका बच्चे का है, तो मैं क्या काम करता हूँ, इस वाले नीचे वाले पॉइंट पर जो है मैं क्लिक करके देखता हूँ, ठीक है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए लोडिंग हो रहा है, और जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो आपको डाउनलोड का ऑप्शन ही दे देगा, और मैं इसको ओपन करके देखता हूँ पीडीएफ में, ठीक है। तो देखिए मैंने अभी आपको बताया इसमें दो तरह के एडमिट कार्ड अभी जारी हो रहे हैं। जैसे कि मैंने अभी भी आपको बताया कि सभी छात्रों के जैसे रिफ्रेश हो रहा है, ठीक है, एडमिट कार्ड मतलब रिफ्रेश हो गए, मतलब एक साथ तो एडमिट कार्ड आने से रहे, थोड़े थोड़े करके जो है एडमिट कार्ड सबके आ रहे हैं, ठीक है। किसी का आ जाए, किसी का कल आ जाए, किसी का परसों अपडेट हो जाएगा, तो इस प्रकार धीरे धीरे करके सभी छात्रों के एडमिट कार्ड आ जाएंगे, ठीक है। अब मैं आपको एक एडमिट कार्ड दिखाने वाला हूँ जो एडमिट कार्ड आ चुका है, उसके बारे में आपको दिखाने वाला हूँ।
इस प्रकार से मैंने
देखिए डिटेल प्राइवेसी थोड़ी सी मैंने कर दी है। देखिए यहाँ पर जो एडमिट कार्ड आए हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, तेरह दिसंबर से जो है मंडे को ये एग्जाम होने वाला है और चौदह में क्या है प्रैक्टिकल है ना, यानी कि दस बजे आपका जो होगा पेपर इंजीनियरिंग ड्राइंग का होगा तेरह तारीख में, और आपका जो फर्स्ट ईयर का जो प्रैक्टिकल है, ठीक है, वो कब होने वाला है चौदह तारीख में, ठीक है, साढ़े नौ बजे। तो इस प्रकार से अब मैं बात कर लेता हूँ, ये जो एडमिट कार्ड मेरे पास ये डाउनलोड हुआ है मेरे भाइयों, जो आपका सेंटर अब की बार जो लगाया जा रहा है, आपको ध्यान रखना है, जो आपकी बार आपका सेंटर लगाया जा रहा है आपका होम सेंटर ही चल रहा है, ठीक है।
ध्यान रखना ठीक है।
ऐसा नहीं कि आपका जो सेंटर है वो कहीं बाहर दिया जाएगा या पहले की तरह जैसे सीबीटी परीक्षा में हुआ था कि आपका बीस किलोमीटर तीस किलोमीटर, ऐसा नहीं होने वाला है। आपकी आईटीआई में ही आपका जो है सेंटर यहाँ पर लगाया जा रहा है, ठीक है। आपकी आईटीआई में आपका सेंटर होगा। हाँ, कुछ आईटीआई ऐसी हो सकती है जो ब्लैक ब्लैक लिस्ट में पड़ी हैं, तो उनका सेक्टर थोड़ा सा जो है मतलब आसपास गवर्नमेंट आईटीआई में जा सकता है, लेकिन अधिकतर जो आईटीआई है उनका सेंटर आपका होम सेंटर ही रहने वाला है, ठीक है। तो अपनी आईटीआई से कांटेक्ट करके या तो आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं या फिर अपने आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दिया, वहाँ से जा करके, या तो फिर आप हमारी वेबसाइट आप सर्च करना I T exam Y T dot net, वहाँ पर पहली पोस्ट आपको मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके अपना एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड कर सकते हैं डियर, ठीक है। तो चलिए, मुझे आज की वीडियो में यही जानकारी आपको देनी थी डियर। तो चलिए आज की मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप इसको एक बार शेयर जरूर करना अपने दोस्तों में, ताकि उनको भी अपना एडमिट कार्ड मतलब पता लग सके, ठीक है। ठीक है, चलिए मैं आज की क्लास को यहीं पर दी एंड करता हूँ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।